अब सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल एस्कलेपियस आयरुवेदा में दोस्तों आज के समय में हर व्यक्ति किसी न किसी बीमारी से पीडित है अपने कामों में व्यस्तता के कारण खुद को स्वास्त रख पाना आज के जेट में बहुत ही बड़ा चैलेंज हो गया है इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे इमूनोडॉक रस जोकी आयरुवेदिक रस है यदि इसके इंग्रिडेंट के बारे में हम बात करें तो आप इसकीन पर देख सकते हो इसमें एपल, मुलेठी, असोगंधा, गिलोई, जिंजर, तुलसी, त्रिफला, एलोवेरा इत्यादी अनेक प्रकार की जड़ी बुटियों से मिलाकर बनाई गई ये कायरुवेदिक जोस है दोस्तों, भूख न लगना, सिर में दर्द, अस्थमा, गैस, कबजियत, ठकान, नियोकमजोरी या एक आम बिमारी बन गई है, जिससे अधिकांस्ता लोग प्रभावित है इन सभी बिमारियों में इम्मीनोडॉकरस का इस्तेमाल किया जा सकता है इसके अलावा इम्मीन सिस्टम को बुष्ट करने के लिए भी इसे इस्तेमाल में ले सकते है इम्मीनोडॉकरस 25-30 ml डेली दिन में दो बार लेना है इसको लेने से पहले अच्छी तरह शेक कर लेना है इसको सही जगा पे रखना है आपको, कूल और ट्राइपलेस पे, संलाइट से बचा कर रखना है इसके अलावा, आपको एक महिना के अंदर में इस प्रोड़क्ट का इस्तमाल कर लेना है दोस्तों, इससे पहले के वीडियो में हमने जनकारी आपको दिया था कि यदि प्रोड़क्ट में किसी भी प्रकार का लिकेज है, तो उस प्रोड़क्ट को आपको नहीं खरिदना है तो दोस्तों, अब फैसला आपका है कि या आपको फिट रहना है, या बिमारी के नाम पे लाखों खर्च करना है मिलते हैं अगले सिसन में नए प्रोड़क्ट और उसकी जनकारी के साथ धन्यवाद